नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम REET 2020 के बारे में बात करने वाले हैं कि आपको REET एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करनी है। हालांकि इस पर मैंने कई बार आपको पहले बताया है, लास्ट ईयर भी बताया था। हमने जब लास्ट REET की तैयारी की थी तो उस समय खूब डिटेल में हमने इसके बारे में जानकारी प्राप्त की थी। लेकिन फिर भी अब जैसे आगे REET के बारे में आप जानते हैं, 2 अगस्त 2020 को REET की जो एक प्रकार से घोषणा हो ही चुकी है और उसके लिए आपको कैसे तैयारी करनी है कि आप 100% अपना सिलेक्शन करवा सकें। तो इस वीडियो में उस एक हर उस बात को रखा गया है जो आपका सिलेक्शन करवाने के लिए ज़रूरी है। तो जो विद्यार्थी शुरू से लास्ट तक एक एक पॉइंट को सुनेगा और उसके बाद में उसको फॉलो भी करेगा या अभी फॉलो कर रहा है, तो उस विद्यार्थी का सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता। कोई तो मतलब कोई भी नहीं। आपका 100% उस सिलेक्शन लिस्ट वाले के अंदर आपका नंबर होगा। तो मित्रों, शुरू से लास्ट तक पूरे वीडियो को अच्छे से सुनिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर भी किया कीजिए आप, ताकि विद्यार्थियों को इसका लाभ मिल सके। सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेबस के बारे में। मित्रों, कई विद्यार्थी जो लगातार सिलेबस के बारे में अभी भी पूछ रहे हैं कि सर इसका सिलेबस वगैरह क्या होगा, तो देखिए मित्रों, जो आप खुद न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं, कई बार आया है कि सिलेबस जो है जिसमें थोड़ा राजस्थान जीके का पार्ट बढ़ाया जाएगा और दो पेपर करवाए जाएंगे। इस तरह से जो आप पढ़ रहे हैं वही चीज़ें सभी के पास हैं। कोई ऐसा नहीं है कि सिलेबस अभी आपको किसके अकॉर्डिंग तैयारी करनी है, जो आपका सिलेबस ऑलरेडी है उसी के अकॉर्डिंग आप तैयारी करें। चेंज भी होगा तो कोई ऐसा आमूल चूल परिवर्तन नहीं होगा कि सब कुछ ही बदल गया। यही चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी। 80% आपका यही रहना है। अगर चेंज होगा तो उसमें 10-20% जो कुछ एक्स्ट्रा होगा या जो भी है तो आप उस टाइम भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अभी आपका जो सिलेबस है आप इसी को मान करते हुए तैयारी करें, चाहे आप REET लेवल सेकंड हो, फर्स्ट हो, एसएसटी हो, जो भी आपका सब्जेक्ट हो। अब बात करते हैं हम बुक्स के बारे में। सबसे पहले मित्रों हम बात करेंगे मनोविज्ञान के बारे में। विद्यार्थियों को ये सब्जेक्ट बहुत मुश्किल लगता है कि साहब समझ में नहीं आ रहा है। देखिए, मनोविज्ञान के यूट्यूब पर मैंने वीडियो बना रखे हैं। लास्ट REET हुई थी उस समय आपको तैयारी करवाई थी, सिर्फ मनोविज्ञान ही पढ़ाया था। इसमें सभी महत्वपूर्ण जो किताबें हैं उनमें से बहुत कुछ कंटेंट है जो आपको दिया गया है, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में, कि उससे आप अपना मनोविज्ञान का एक बेस बना सकते हैं। आपको मनोविज्ञान को समझने में एक आसानी होगी। उसके बाद फिर आपकी मेहनत है कि आप उसमें कितना पढ़ते हैं। तो मैं आपको कुछ इसमें जो मटेरियल है, बुक है, वो बता रहा हूँ। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और एनसीईआरटी की ग्यारहवीं बारहवीं क्लास की पुस्तक आती है।
इसमें भी आप जो पढ़ना चाहें, जो सिलेबस में आपके टॉपिक हैं, आप कहेंगे सर आरबीएससी की पढ़ें या एनसीईआरटी की पढ़ें, कौन सी इनमें से पढ़ें? तो मित्रों वो आपकी इच्छा है। एनसीईआरटी और ज़्यादा बड़ी है, डिटेल में है, व्याख्या कहीं अधिक है, एक एक टॉपिक को बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया गया है, उतना आरबीएससी के अंदर नहीं है जितना एनसीईआरटी के अंदर डिटेल में है। इन चारों बुक्स की पीडीएफ, आरबीएससी की ग्यारहवीं बारहवीं की और एनसीईआरटी की ग्यारहवीं बारहवीं की बुक जो है, ये मैं आपको पहले ही जो है निःशुल्क उपलब्ध करवा चुका हूँ। नेट पर भी इनकी पीडीएफ है, अगर आप कहीं से भी लें, नेट पर भी अगर आप इसकी सर्च करके अगर लेना चाहेंगे पीडीएफ तो आपको इनकी पीडीएफ हर जगह उपलब्ध हो जाएगी। अब ग्यारहवीं बारहवीं की एनसीईआरटी के अंदर जो आपके सिलेबस टॉपिक में है आप उसको पढ़ सकते हैं। अब कई विद्यार्थी कहे सर आरबीएससी और एनसीईआरटी दोनों में से मैं कौन सी पढ़ूं, तो मेरे अकॉर्डिंग एनसीईआरटी वाली जो है इसके अंदर अच्छे से और ज़्यादा डिटेल में समझा रखा है, तो आप एनसीईआरटी को आरबीएससी की बुक पर थोड़ा सा उच्चता प्रदान कर सकते हैं, आप इसको रख सकते हैं। और अगर दोनों ही पढ़ ली जाए तो और भी अच्छा है। इसके अलावा कुछ और ऑथेंटिक किताबें हैं, आप इनमें से कोई भी एक किताब ले सकते हैं। और ये किताबें जो जैसे यूनिवर्सिटी वगैरह हैं तो उनमें चलती हैं। जैसे एक तो पीडी पाठक की किताब आती है शैक्षिक मनोविज्ञान की, आप में से सभी विद्यार्थी इनके नाम से परिचित हैं। एस के मंगल की किताब आती है, ऑथेंटिक किताब आती है, काफ़ी बड़ी किताब है, आठ सौ नौ सौ पेज की किताब है। इनमें जो जो सिलेबस आपके टॉपिक में हो, अरुण कुमार सिंह की ओर आती है, लेकिन थोड़ी सी अरुण कुमार सिंह की भाषा जो है वो थोड़ी और हार्ड है। तो सभी शैक्षिक मनोविज्ञान के नाम से, शिक्षा मनोविज्ञान के नाम से ये किताबें आती हैं। आप पी डी पाठक, एस के मंगल या अरुण कुमार सिंह, इनमें से कोई भी एक ले सकते हैं। ये सभी किताबें यूनिवर्सिटी वगैरह में चलती है, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, बीए की किताबें, एमए किताबें, तो यूनिवर्सिटी में चलने वाली किताबें हैं। लेकिन इनमें कंटेंट बहुत शानदार है और बहुत अच्छे से समझाया हुआ भी है। तो मैं कोई एक किताब का आपको नहीं बोलूँगा इनमें से, आपकी जो इच्छा हो, सभी किताबें अच्छी है। अरुण कुमार सिंह का लेवल थोड़ा और हाई है, तो आप चाहे तो इनमें से पी डी पाठक है या एस के मंगल है, इनमें से कोई भी किताब ले सकते हैं। इसके साथ ही आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग कोई भी गाइड, अब ए गाइड का नाम मैं यहाँ नहीं बताऊंगा, फिर आपको लगेगा कि कोई जानबूझ के किसी ए गाइड का नाम बता रहे होंगे। मार्केट में जो भी एक अच्छी गाइड उपलब्ध हो, आपके मित्रों में, आपके जानकार में जो भी कहेंगे साहब ये गाइड एक अच्छी है, एग्जाम के अकॉर्डिंग है, वो आप मनोविज्ञान के लिए ले सकते हैं। क्यों?
उसका कारण ये है कि पूरी तरह एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग बनी होगी। जैसे रीट का एग्ज़ाम है तो रीट के अकॉर्डिंग आएगी, और इसके अलावा जैसे और भी जो चीज़ें हैं, जैसे सेकंड ग्रेड है तो कोई सेकंड ग्रेड के अकॉर्डिंग आएगी, लास्ट ईयर के क्वेश्चन वगैरह होंगे तो आप ले सकते हैं। इसके अलावा एक चीज़ मैंने और सोची है इसमें, और वो निःशुल्क नहीं होगी। आपको अभी जैसे मनोविज्ञान का जो बेस है, तो इस मनोविज्ञान के बेस में जैसे साइकोलॉजी वगैरह क्या है, क्या आप शुरू में आपको पढ़ना है, क्या क्या इसका कैसे निर्माण होता है, कैसे जो साइकोलॉजी का विकास होता है, कौन कौन से इसके पार्ट हो सकते हैं, तो वो एक नोट्स के रूप में अभी एक सत्रह पेज की पीडीएफ जो है वो एंड्रॉयड ऐप पर स्टोर में आपको उपलब्ध करवा रखी है। उनतीस रुपये की है और आप उस पीडीएफ को डाउनलोड नहीं कर सकते, पीडीएफ शेयर नहीं कर सकते। फ़ोन में आप एक साल तक उसको पढ़ सकते हैं, जितनी बार आप ओपन करके पढ़ना चाहें। और इसमें ये और हो सकता है, तो अभी जो है वो सत्रह पेज की पीडीएफ है और पूरा बेसिक साइको है। आप चाहे सेकंड ग्रेड पढ़ें, चाहे रीट पढ़ें, चाहे फर्स्ट ग्रेड पढ़ें, आपको वो चीज़ें तो कम से कम अच्छे से याद करनी होगी। ये सब किताबों का सार है और बहुत से लोगों की मेहनत है उसमें, इसलिए वो निःशुल्क नहीं होता। आप मत लिखिएगा चाहे कि सर ये निःशुल्क दे दो, ये वो नहीं हो सकती। तो उसकी अभी तो उनतीस रुपये है। बाकी जैसे और अगर आप चाहेंगे तो पूरे कंप्लीट नोट्स जो हैं, बहुत से लोगों के मेहनत से तैयार किए हुए नोट्स हैं, वो आपको ऐप पर उपलब्ध करवा दिए जाएंगे, लेकिन वो निःशुल्क नहीं होंगे। या तो उनको मैं उपलब्ध नहीं करवाऊँ, अगर करवाते हैं तो कुछ ना कुछ उसका चार्ज ज़रूर रखा जाएगा। अगर आप चाहेंगे तो आपको उपलब्ध करवा देंगे, नहीं तो कोई बात नहीं। इसके बाद में हम बात करते हैं हिंदी के बारे में। देखिए, आप भाषा लेते हैं लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड। अब हिंदी में देखिए, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की एक पुस्तक आती है हिंदी व्याकरण के नाम से, नौवीं से बारहवीं क्लास की वो एक ही पुस्तक आती है, एक ही पुस्तक आती है, उस पर लिखा आता है नौ से बारह हिंदी व्याकरण। वो किताब तो आपको मस्ट है कि पढ़नी ही पढ़नी है। इसके अलावा जैसे आप कोई और बड़ी पुस्तक साथ में पढ़ना चाहें जिसमें कोई टॉपिक आपको नहीं मिले, जैसे राघव प्रकाश जी की किताब आती है, और भी जो भी आपको कोई किताब जो आपके पास अगर ऑलरेडी हो, क्योंकि इनका मटेरियल हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, इनका क्या मटेरियल आपके पास ऑलरेडी मिल जाता है, हर एग्जाम में आती है हिंदी, तो अगर आपके पास कोई पुस्तक है तो आपको कोई नई पुस्तक लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन ये नौवीं से बारहवीं की जो एक पुस्तक आती है ये आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं संस्कृत के बारे में। यही चीज़ संस्कृत में आपको लागू होगी। आपको छठी से आठवीं तक की माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो पुस्तक आती है, इतना इजी लैंग्वेज में और इतना अच्छे से समझा रखा है, आप इसको पढ़िएगा, छठी, सातवीं, आठवीं। और अंग्रेजी की सेम यही चीज़ अंग्रेजी में है, छठी, सातवीं, आठवीं क्लास तक की जो अंग्रेजी की पुस्तक है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, आप उसको एक एक चैप्टर को आपको अच्छे से इसमें पढ़ना है, उससे आपका पूरा बेस तैयार हो जाएगा। उसके बाद में आप एग्जाम के अकॉर्डिंग कोई भी एक गाइड लेके आ जाइएगा।
कोई भी गाइड जो मार्केट में आपके आसपास हर जगह सर्वत्र उपलब्ध है, उसमें से जो भी गाइड और जिसमें एग्जाम के अकॉर्डिंग ए गाइड में सिलेबस दिया आपको मिल जाएगा। क्यों? गाइड का मैं आपको बता चुका हूँ। जैसे कई बार कुछ टॉपिक इनमें नहीं मिलते या वो एग्जाम के अकॉर्डिंग होती है, उसमें पिछले वर्षों के पेपर वगैरह होते हैं और भी कई चीज़ें होती हैं, तो सिर्फ उसमें एक हेल्प के लिए है कि आप ए गाइड ले सकते हैं। अब बात करते हैं एसएसटी के लिए। अब देखिएगा, एसएसटी में सिक्स से टेंथ क्लास तक की जो आरबीएससी की बुक आती है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सामाजिक विज्ञान, जो अभी आपको कंटिन्यू यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं, वो रामबाण है एसएसटी के विद्यार्थियों के लिए। पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों को देख लीजिएगा, वहीं से आपके पेपर जो हैं बन करके आ रहे हैं। और इसके साथ ही ग्यारहवीं बारहवीं क्लास की जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, ये जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें हैं, इनमें से जो आपके सिलेबस में टॉपिक हो वो आपको पढ़ने हैं। तो सिक्स से दसवीं तक की तो आपकी अभी पुस्तकें लगातार चल रही है, यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं। सिक्स क्लास की हिस्ट्री कंप्लीट हो चुकी है, सातवीं की हिस्ट्री कंप्लीट हो चुकी है और आठवीं की हिस्ट्री भी जो है वो दो दिन में कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद नौवीं दसवीं क्लास की जो पुस्तक है उनके अंदर इतना ज्ञान भरा हुआ है कि आप खुद पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वास्तव में इनमें कितना ज्ञान है। तो हालाँकि शुरू में जितना विद्यार्थियों ने इसमें उत्साह दिखाया था कि अच्छा है पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे, अधिकतर विद्यार्थी 80% विद्यार्थी साइड में हट चुके हैं। लेकिन अभी भी 10 से पंद्रह हज़ार विद्यार्थी ऐसे हैं, ये संख्या कम नहीं होती, 10 से पंद्रह हज़ार विद्यार्थी ऐसे हैं जो रेगुलर अभी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें मेरे साथ साथ पढ़ रहे हैं और नोट्स बना रहे हैं। और जब छः सात आठ महीने बाद जब भी एग्जाम होगा तो ये जो विद्यार्थी हैं 10 से पंद्रह हज़ार जो अभी कंटिन्यू मेहनत कर रहे हैं, ये जीत जाएँगे और हंड्रेड परसेंट जीतेंगे। आप खुद भी पढ़ सकते हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड तो खुद पढ़ें, लेकिन पढ़े ज़रूर। वो केवल ला के रख रखी है कि ये तो हमारे पास है कभी भी पढ़ लेंगे, तो वो जो एक वर्ड है कभी भी, वो जीवन में कभी नहीं आता। तो ये आपके एसएसटी के विद्यार्थियों के लिए है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, ग्यारहवीं बारहवीं में जो आपके सिलेबस टॉपिक में हो वो आप पढ़ें, और छठी से दसवीं तक की कंप्लीट सामाजिक विज्ञान की पुस्तक जो है वो आपको पढ़नी है। लेवल फर्स्ट के अंदर भी जो पर्यावरण अध्ययन होगा उसमें भी ये आपकी किताबें काम आएगी, सामाजिक विज्ञान वाली। अब बात करते हैं गणित के बारे में कि लेवल फर्स्ट में जो गणित है उसमें आपको क्या पढ़ना है। तो मित्रों इसी के लिए भी आरबीएससी की जो सिक्स से एट तक की पुस्तक आती है विज्ञान की, साइंस की, छठी, सातवीं, आठवीं, सॉरी विज्ञान की नहीं, ये हम गणित की बात कर रहे हैं, तो छठी, सातवीं, आठवीं इसकी जो गणित की किताब आती है उसको बहुत अच्छे से सोल्व करें, एक एक क्वेश्चन को सोल्व करें। और उसके बाद में जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग कोई भी आप एक गाइड लेके आ जाइएगा, तो उसमें जैसे प्रैक्टिस सेट वगैरह आपको मिल जाएंगे, गणित के लिए और भी मटेरियल मिल जाएगा पूरी तरह से एग्जाम के अकॉर्डिंग। लेकिन ये आपका बेस बनाने का काम है करेगी सिक्स से एट्थ, और आप आगे भी कोई एग्जाम देंगे तो उसमें भी आपके काम आएगा। अब आता है पर्यावरण अध्ययन का। तो जैसा एक तो मैंने आपको बताया आप सामाजिक विज्ञान की पढ़ते जाएंगे, आपका साथ साथ पर्यावरण अध्ययन इसमें वैसे ही तैयार हो जाएगा। तीसरे से पांचवी क्लास तक की एक पर्यावरण अध्ययन की किताब और आती है, कक्षा तीन, चार और पाँच। चूंकि लेवल फर्स्ट का जो शिक्षक है वो पांचवी क्लास तक के विद्यार्थियों को पढ़ाता है, तो ये पुस्तकें अगर आप अब नहीं भी पढ़ेंगे तो भी आपको एग्जाम क्वालिफाई होने के बाद बच्चों को पढ़ानी तो होगी, तो क्यों ना इनको पहले ही पढ़ लिया जाए। तो या तीसरी से पांचवी तक की जो पर्यावरण अध्ययन की पुस्तकें आती है उसको आप पढ़ें। कोई टॉपिक फिर भी अगर उसमें से छूट गया तो आपको जैसे मैंने बताया कि एक गाइड आप अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग कोई भी मार्केट से लीजिएगा, कोई बचा खुचा टॉपिक होगा तो वो आपको उसमें मिल जाएगा। अब बात करते हैं लेवल सेकंड के बारे में, साइंस मैथ के बारे में। तो साइंस मैथ के जो विद्यार्थी हैं सिक्स से टेंथ की आपकी अपनी पुस्तकें पढ़ लीजिए साइंस मैथ की, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आएगा। ये मैक्सिमम से मैक्सिमम है, इससे बाहर नहीं बनेगा पेपर। तो ये साइंस मैथ के विद्यार्थियों के इससे क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं शिक्षण विधियों के बारे में। तो शिक्षण विधियों के लिए आप मार्केट में उपलब्ध कोई भी गाइड हो, जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया उसमें आपका कुछ बचा खुचा शिक्षण विधियां हैं जो आपके पास नहीं है तो आपको उस गाइड में मिल जाएगी। गाइड आपके लिए एक वही काम करेगी जहां कोई चीज़ आपको नहीं मिले या एक बार आपको रिवीजन करना हो या कुछ चीज़ें देखनी हो, वहाँ एक हेल्प के तौर पर गाइड काम करेगी। गाइड को कभी नींव नहीं बनाएं, आपके लिए हेल्प के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मित्रों ये था लेवल फर्स्ट, लेवल सेकंड और जो आपकी लैंग्वेज है हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, इनके लिए, एसएसटी के विद्यार्थियों के लिए, मनोविज्ञान के लिए। अगर आप इन सब बिंदुओं को अच्छे से फॉलो करते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। यकीन मानिए सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। सौ परसेंट आपका चयन होगा। और अभी रीट आने के बाद में दोबारा कब आएगी, ये कोई कोई इस तरह की चीज़ें नहीं है कि पता नहीं कब आएगी कब नहीं आएगी, आसपास ही नहीं है। तो ये जो भर्ती अब निकलने वाली है, ये बाकी सारी शंकाएं कब निकलेगी, क्या होगा कि नहीं होगा, वास्तव में आएगी कि नहीं आएगी, अगर आप अभी भी इन सवालों में उलझे हुए हैं तो अपने हाथों से इस आप वैकेंसी को भी आप अपने आप से दूर उतना ही किए जा रहे हैं। तो मित्रों ईमानदारी से मेहनत करें।
तो साइकोलॉजी वगैरह के लिए मैं आपको बता चुका हूँ, पूरे वीडियो लास्ट ईयर हम पहले ही बना चुके हैं। और इसके अलावा एसएसटी के लिए जो किताबें हैं, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें लगातार चल रही है। जितना बड़ा चैप्टर है, चाहे वो तीस मिनट का वीडियो बने, चाहे एक घंटे का वीडियो बने, लेकिन उसको पूरा एक एक वर्ड बना रहे हैं। और उसके साथ ही अभी उसमें कुछ नई चीज़ों का इस्तेमाल और किया है कि आप उसको, आपको सब कुछ लिख करके उस पर समझा भी सकते हैं। पहले ये चीज़ें नहीं थी कि हम उसको समझा भी पाएँ, ज़्यादा उसको लिख नहीं सकते थे, थोड़ा बहुत लिख पाते थे, लेकिन अब पूरा आपको एक एक चीज़ लिख करके हम समझा सकते हैं उसमें, जो नई टेक्नोलॉजी अभी हम जो इस किताबों में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मित्रों, इसी प्रकार से साथ पढ़ते रहें। और भी अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।